दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम संजय मग्गू है और मौजूद हैं Desh Rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। haryana के अंदर चुनाव होने हैं। haryana के अंदर विधानसभा का चुनाव है जिसको लेकर तमाम राजनीतिक दल अपनी तैयारी कर रहे हैं। लेकिन विधानसभा चुनाव से पहले एक और चुनाव है। haryana के अंदर विधानसभा चुनाव शुरू हो, विधानसभा चुनाव का ऐलान हो, उससे पहले एक और चुनाव हो जाएगा और वो चुनाव haryana की राजनीति पर एक दूरगामी असर भी डालेगा। अगर आप माने तो उस चुनाव से haryana के अंदर राजनीतिक समीकरण भी काफ़ी हद तक बदल सकते हैं। वो जो चुनाव होना है वो है haryana की एक rajyasabha सीट के लिए चुनाव। वो rajyasabha की सीट जो दीपेंद्र हुड्डा के इस्तीफे के बाद खाली हुई है। दीप-, दीपेंद्र हुड्डा haryana से rajyasabha के मेंबर थे। 2026 तक उनका कार्यकाल था, लेकिन उन्होंने लोकसभा का चुनाव लड़ा, लोकसभा का चुनाव जीत गए और उसके बाद उन्होंने वो rajyasabha की सीट खाली कर दी। दीपेंद्र हुड्डा की जो सीट खाली हुई rajyasabha की, जिसके लिए अब चुनाव का कार्यक्रम आ चुका है, अधिसूचना जारी होनी है 14 अगस्त को। 21 अगस्त तक उसके लिए नामांकन होंगे और 22 अगस्त को नामांकन पत्रों की छटनी होगी, जांच होगी। अगर एक ही नामांकन रहा, यानी कि चुनाव की जरूरत ना पड़ी, तो 22 अगस्त को ही ऐलान हो जाएगा जीते हुए कैंडिडेट का कि कौन मेंबर बन गया rajyasabha का। लेकिन अगर चुनाव हुआ तो फिर 3 सितंबर को मतों की गिनती होगी, मतदान होगा और फिर चुनाव परिणाम का ऐलान होगा। यानी कि जो अगला एक पखवाड़ा है haryana की राजनीति में काफ़ी महत्वपूर्ण है। और इस चुनावी पखवाड़े में, यानी कि जो rajyasabha के चुनाव के लिए होना है, इस चुनाव के बाद में और चुनाव के साथ haryana का राजनीतिक सिनेरियो कैसे चेंज हो सकता है, उस पर आपके साथ अब मैं चर्चा में हूं। इस rajyasabha की सीट के लिए अगर माने तो जो अंकों का गणित है, उस अंकों के गणित के हिसाब से देखें तो फिर ये सीट भारतीय जनता पार्टी के खाते में जाना लगभग लगभग तय है, क्योंकि जितने वोट चाहिए rajyasabha का मेंबर चुने जाने के लिए, उतने वोट भारतीय जनता पार्टी के पास हैं। हालांकि मुकाबला बिल्कुल congress का भी बराबर का हो सकता है, congress और विपक्ष का भी, लेकिन क्योंकि congress और विपक्ष की पार्टी जो जननायक जनता पार्टी है, उनके बीच आपसी तालमेल कहीं दिखाई नहीं पड़ रहा। जननायक जनता पार्टी जहां congress के खेमे में डालती थी गेंद को, तो फिर congress जननायक जनता पार्टी की तरफ डालती रही। हालांकि इस बीच एक ऐसा मामला सामने आया कि जो पेच फंसा सकता है, और वो मामला है विनेश फोगाट वाला। विनेश फोगाट जिसके लिए कि भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने कहा कि अगर मेरे पास बहुमत होता, congress के पास बहुमत होता, तो rajyasabha में विनेश फोगाट को भेजते।
इस बात को लेकर के, यानी कि विनेश फोगाट के मामले को लेकर के एक पेंच तो फंस सकता है, लेकिन इसके बावजूद भी अगर मैं आपको बताऊं तो ये वाली सीट भारतीय जनता पार्टी के खाते में जाती दिखाई पड़ती है। इस बीच आपसे एक बात और बता दूं कि जहां भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने कहा, तो वहीं हुड्डा साहब के बयान के इतर एक बयान आया महावीर फोगाट का, और आज हरियाणा के खेल मंत्री संजय सिंह ने कहा कि अगर विनेश फोगाट भारतीय जनता पार्टी में आ जाएं तो फिर हम देखेंगे, यानी कि भारतीय जनता पार्टी देखेगी कि उनको राज्यसभा में भेजा जाए या राजनीति में कहाँ लिया जाए। वैसे संजय सिंह के बयान को लेकर के मैं थोड़ा सा हैरत में ज़रूर हूँ। अगर भारतीय जनता पार्टी के ये प्रदेश अध्यक्ष कहते, प्रदेश के प्रभारी कहते, कोई राष्ट्रीय नेतृत्व कहता, प्रदेश नेतृत्व कहता तो बात अलग थी। संजय सिंह जी की तो अपना भी टिकट विधानसभा के लिए पक्का है या नहीं, वो खुद भी आला कमान और प्रदेश नेतृत्व के विचाराधीन रहेगा। लेकिन संजय सिंह ने कहा, बयान दिया तो हमने आपको उससे भी अवगत करा दिया, उसके बारे में भी आपसे बात कर ली। अब बात ये कर लेते हैं कि समीकरण कैसे चेंज हो सकता है हरियाणा की राजनीति में, और क्या वो हो सकता है जो आजकल सोशल मीडिया में चर्चाओं में है। ज़्यादा पहेली ना बुझाते हुए आपसे मैं सीधा कहूं कि हरियाणा भारतीय जनता पार्टी के अंदर चार ऐसे नेता हैं जिनकी निगाह इस राज्यसभा की सीट के लिए है। विस्तार से बताऊंगा उन सब नेताओं के बारे में भी। और वो चारों नेता कांग्रेस छोड़ करके भारतीय जनता पार्टी में आए। उनमें से दो नेता तो नेत्री है, माँ बेटी हैं दोनों वो, और उन्होंने हरियाणा के अंदर लोकसभा चुनाव से पहले जो लोकसभा चुनाव का रिजल्ट आया, सॉरी, उसके बाद में उन्होंने भारतीय जनता पार्टी की सदस्यता ली, bjp में शामिल हुए। एक नेता ऐसे हैं कि जो लोकसभा चुनाव से पहले bjp में आ गए थे, कांग्रेस छोड़े तो काफ़ी टाइम हो गया था, कई पार्टियों की परिक्रमा करके आए और यहाँ पे आकर के उनको सांसद का टिकट मिल गया। और जो चौथे नेता वो हैं, उन्होंने हरियाणा लोकसभा और इस सब चुनाव से काफ़ी पहले कांग्रेस को छोड़ दिया था, विधायक पद से इस्तीफा दिया था और उनकी भी निगाह है इस राज्यसभा की सीट पर। माँ बेटी कहें तो वो हो गई किरण चौधरी और श्रुति चौधरी। जिन नेताजी को टिकट मिल गया लोकसभा का वो हुए अशोक तंवर, और जो विधायकी छोड़ करके आए थे उनके बेटे विधायक हो गए उपचुनाव में, वो हैं कुलदीप बिश्नोई। आपसे चर्चा करते हैं कुल, कुलदीप बिश्नोई से ही शुरू कर लेते हैं। कुलदीप बिश्नोई कांग्रेस छोड़कर उस समय आए जब भारतीय जनता पार्टी के विधायक 40 थे, आज भाजपा के विधायक 41 हैं। कुलदीप बिश्नोई जब आए कांग्रेस छोड़ करके भारतीय जनता पार्टी में, तो भाजपा में उनका बहुत अच्छे वाला खैर मकदम हुआ, अच्छा स्वागत हुआ। वैसे मैं आपको इस बात में जोड़ दूं कि जब भी कभी कोई भी नेता भारतीय जनता पार्टी में शामिल हुआ तो एक बार तो bjp आला कमान से लेकर प्रदेश इकाई ने उनको इतना फील गुड कराया कि उनको ये लगता था कि उनकी बल्ले बल्ले हो गई।
बाद में क्या हुआ ये सब आप जानते हैं। अब अगर कुलदीप बिश्नोई की बात ही कर लें तो कुलदीप बिश्नोई आदमपुर से कांग्रेस के विधायक थे। कांग्रेस के विधायक चुने गए थे वो 2019 के चुनाव में। हरियाणा प्रदेश अध्यक्ष पद को लेकर के कुलदीप बिश्नोई के जो रुख था, जो तेवर थे, वो बिगड़े और उन्होंने धीरे धीरे उस सब के बाद में कांग्रेस को टाटा बाय बाय बोल दिया। मुख्यमंत्री उस समय मनोहर लाल खट्टर थे, उन्होंने, और उस समय जो प्रदेश अध्यक्ष थे नायब सिंह सैनी, उन्होंने, और उस समय जो प्रदेश का और सेंटर का जो bjp का आला कमान, सबने कुलदीप बिश्नोई का बड़ा भव्य स्वागत किया भारतीय जनता पार्टी में आने पर। उपचुनाव हुआ आदमपुर के अंदर तो कुलदीप बिश्नोई के बेटे को टिकट दिया। कुलदीप बिश्नोई के बेटे टिकट लेकर के विधायक बन गए। जब विधायक का चुनाव हो रहा था उपचुनाव, तो उस समय मनोहर लाल जी ने कई घोषणाएं की थी। उन्होंने कहा था आदमपुर में जाकर के कि कुलदीप बिश्नोई और भव्य बिश्नोई का हाथ मेरे हाथ में अब आ चुका है, विधायक आप बना दो, आगे मैं देख लूँगा। हालांकि वो सब कुछ हुआ नहीं। कुलदीप बिश्नोई को बाद में राजस्थान के अंदर चुनाव का सह प्रभारी बनाया। राजस्थान विधानसभा में भाजपा की सरकार बन गई। कुलदीप बिश्नोई का असर भी दिखाई दिया, बिश्नोई बाहुल्य सीटों में जीत भी मिली, लेकिन कुलदीप बिश्नोई देखते रह गए कि आखिर उनको मिलना क्या है। मिला सिर्फ इतना कि उनका पुत्र भव्य बिश्नोई भारतीय जनता युवा मोर्चा का प्रदेश प्रभारी हो गया। इसके अलावा और कुछ नहीं मिला संगठन और सत्ता के तौर पर। पिछले दिनों कुलदीप बिश्नोई अपनी पत्नी और पूरे परिवार के साथ अमित शाह से भी मिले, मनोहर लाल जी से भी मिले, नायब सिंह सैनी से भी मिले। लोकसभा चुनाव में उनकी रुसवाई थी, उनकी लड़ाई थी, वो नाराज़ हुए थे, लेकिन बाद में मन गए और भारतीय जनता पार्टी को सपोर्ट भी किया। ये दीगर बात है कि आदमपुर के अंदर भी bjp कैंडिडेट रंजीत सिंह चौटाला चुनाव हार गए। अब उस सीट पर यानी कि rajyasabha की सीट पर कुलदीप बिश्नोई की नज़र भी है। कुलदीप बिश्नोई सोचते हैं कि उनको भी पारितोषिक मिलना चाहिए, rajyasabha की सीट अगर उनको मिल जाए तो फिर एक प्रकार से जो वादे थे वो सब भी कहीं ना कहीं पूरे हो जाएं, भजनलाल परिवार जी को राजनीति के अंदर, भाजपा के अंदर पूरी तरह स्थापित करने के। मगर कुलदीप बिश्नोई की बात करें तो कुलदीप बिश्नोई बिश्नोई समाज से आते हैं। हालांकि उनका वोट शेयर तो बहुत ज़्यादा नहीं है हरियाणा के अंदर बिश्नोई समाज का, लेकिन ये ज़रूर है कि चौधरी भजनलाल के नाम पर राजनीति करने वाले कुलदीप बिश्नोई के का असर जो है वो खासकर गैर जाट समुदाय में पूरे हरियाणा में कहीं ना कहीं दिखता है और उस सबको देखते हुए कुलदीप बिश्नोई चाहते हैं कि उनका नंबर लग जाए। अगर कुलदीप बिश्नोई rajyasabha के मेंबर नहीं बनाए जाते तो क्या हो सकता है, क्योंकि बड़ी चर्चाएं चलती थी पिछले दिनों में। कुलदीप बिश्नोई के जो लोकसभा का चुनाव था उस दौरान भी चर्चाएं चली कि वो कांग्रेस नेतृत्व के संपर्क में भी हैं। इस लिहाज से कुलदीप बिश्नोई की सोच है और राजनीतिक गलियारों में चर्चा भी कि कुलदीप बिश्नोई का नंबर क्या rajyasabha के लिए लग सकता है।
अगर अगला नाम कहूं तो फिर किरण चौधरी और श्रुति चौधरी दोनों को साथ जोड़ लेते हैं। किरण चौधरी आजकल विधायक हैं तोशाम से। टेक्निकल रूप से तो वो विधायक congress की हैं, congress के सिंबल पर चुन करके आई थी और उन्होंने विधायक पद से इस्तीफा अभी तक दिया नहीं, लेकिन ये ज़रूर है कि वो भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो चुकी हैं। उस लिहाज से उनको विधायक congress का माना जाए या भारतीय जनता पार्टी का माना जाए, ये आप लोग खुद सोच लें। लेकिन ये ज़रूर है कि किरण चौधरी के जो उनके भारतीय जनता पार्टी में शामिल होने के बाद किरण चौधरी के मन में भी हिलोर उठी कि उनका भी नाम rajyasabha के लिए हो सकता है क्या, क्योंकि किरण चौधरी चौधरी बंसीलाल जी की पुत्रवधू हैं, पूर्व मुख्यमंत्री स्वर्गीय चौधरी बंसीलाल की पुत्रवधू हैं, पूर्व मंत्री और पूर्व सांसद haryana के स्वर्गीय चौधरी सुरेंद्र सिंह की धर्मपत्नी हैं और उनकी बेटी सांसद रही हैं haryana के भिवानी महेंद्रगढ़ से। अब वो सोचती हैं किरण चौधरी भी कि जाट नेतृत्व प्लस जाट समाज को लुभाने के लिए क्या भारतीय जनता पार्टी उनको बना सकती है rajyasabha का मेंबर। और ये बात पिछले दिनों चर्चाओं में भी रही कि जाट समाज को अपनी तरफ आकर्षित करने के लिए भारतीय जनता पार्टी कहीं ले सकती है किरण चौधरी को भी। किरण चौधरी नहीं तो क्या श्रुति चौधरी, क्योंकि श्रुति चौधरी सांसद रही हैं। उनका भी हाल ही में जो 2024 का लोकसभा चुनाव हुआ उसके अंदर congress ने टिकट काट दिया था और इस सब को लेकर के ही माना यह जाता है कि किरण चौधरी और श्रुति चौधरी भारतीय जनता पार्टी में आई। साथ साथ दोस्तों एक बात और चल रही है कि किरण चौधरी और श्रुति चौधरी जब भारतीय जनता पार्टी में आई तो उस समय उनका अभिवादन तो बड़ा अच्छे वाला हुआ। पूर्व मुख्यमंत्री मनोहर लाल, मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी, भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय महामंत्री तरुण चुघ और उन तमाम नेताओं ने शामिल करवाया। उसके बाद में किरण चौधरी और श्रुति चौधरी की अमित शाह और जेपी नड्डा साहब से मुलाकात भी हुई। लेकिन उसके बाद में जैसे सब कुछ धीरे धीरे धरातल पर जाता गया। किरण चौधरी का जो कद, जो रसूख, जो वजूद congress के अंदर था, आज राजनीतिक गलियारों में चर्चा होती है कि क्या उनका वो रसूख, वो कद, वो वजूद भारतीय जनता पार्टी में है। बात चल पड़ती है कि क्या किरण चौधरी भारतीय जनता पार्टी के रंग में पूरी तरह रंग चुकी हैं या रंग जाएंगी। अब अगर उनको rajyasabha की सीट मिल जाती है फिर तो आप मान लें कि उनको पारितोषिक मिल जाएगा या किरण चौधरी को मिल जाए या उनकी बेटी श्रुति को मिल जाए, लुटियन जोन में बंगला मिल जाएगा, सब कुछ सेट सब ठीक ठाक हो जाएगा। लेकिन अगर उनको टिकट नहीं मिलती तो क्या? पिछले दिनों एक चर्चा थी कि किरण चौधरी भी कहीं ना कहीं संपर्क में है, कुमारी सैलजा के संपर्क में तो निश्चित तौर पर वो होंगी ही, और कुमारी सैलजा उनकी वकालत भी कर सकती हैं किसी भी मामले में। लेकिन क्या उनका संपर्क भूपेंद्र सिंह हुड्डा से भी हो सकता है, ये भी चर्चाओं में रहा पिछले दिनों।
अगर किरण चौधरी को नहीं मिलता तो आपसे बताऊंगा क्या हो सकता है, किरण चौधरी या श्रुति चौधरी। आपसे चर्चा कर लूं चौथे नाम की, वो नाम है अशोक तंवर। अशोक तंवर congress के प्रदेश अध्यक्ष हुआ करते थे। 2019 का जो चुनाव हुआ विधानसभा का, उस दौरान भी अशोक तंवर congress के अंदर काफ़ी प्रभावशाली थे। अध्यक्ष तो नहीं थे, अध्यक्ष पद से तो हट चुके थे, कुमारी सैलजा बन गई थी, लेकिन अशोक तंवर का असर था। अशोक तंवर की रुसवाई, जो नाराज़गी तब हुई जब उनको टिकटों में उनका पूरा हक नहीं मिला जो वो चाहते थे। अशोक तंवर अपने कई समर्थकों को टिकट दिलवाना चाहते थे। कभी बात चलती थी 20 समर्थकों को मिलेगा, कभी चलती थी 15 को मिलेगा, कभी चली 10 को मिलेगा, लेकिन जो अशोक तंवर सोचते थे वहाँ तक बात बनी ही नहीं। और उसके बाद धीरे धीरे अशोक तंवर congress से दूर होते चले गए, उन्होंने congress छोड़ दी। हालांकि अशोक तंवर का congress के अंदर आप असर और रसूख मान लें कि उन्होंने एनएसयूआई से congress की राजनीति शुरू की। जो उनकी धर्मपत्नी अवंतिका हैं, अवंतिका माकन, उनका जो विवाह हुआ अशोक तंवर का, वो सोनिया गांधी जी ने कराया। यानी कि सोनिया गांधी और गांधी परिवार के अंदर अशोक तंवर के असर को, रसूख को, वजन को आप माप सकते हैं इस बात से। अशोक तंवर congress छोड़ने के बाद में कुछ समय तृणमूल congress में गए थे, ममता बनर्जी की पार्टी में। उसके बाद वो आम आदमी पार्टी में आ गए थे और सबको छोड़ छाड़ करके बाद में आ गए वो भारतीय जनता पार्टी में, लोकसभा चुनाव से पहले। अशोक तंवर जब भारतीय जनता पार्टी में शामिल हुए तो मनोहर लाल मुख्यमंत्री थे और मनोहर लाल ने जो उनका स्वागत किया, मनोहर लाल ने जो अशोक तंवर का परिचय करवाया, वो कहा कि अशोक तंवर तो मेरे भांजे हैं, यानी कि मामा भांजे की जोड़ी बन गई यहाँ पर आकर के। लेकिन यहाँ भी वही, अशोक तंवर का वजन तो मिला, अशोक तंवर को टिकट भी मिला सिरसा से लोकसभा का। सिरसा लोकसभा का चुनाव अशोक तंवर हार गए और हारे भी वो, मतलब जो हार का मार्जिन रहा, गैप रहा, वो ढाई लाख से ज़्यादा वोटों से बड़े अंतर से अशोक तंवर चुनाव हार गए। और उसके बाद चर्चा चल पड़ी कि अशोक तंवर का नंबर क्या राज्यसभा के लिए आ सकता है। अशोक तंवर का बोलूँ तो अशोक तंवर दलित नेता हैं। अशोक तंवर दलित समाज में उस तबके का नेतृत्व करते हैं जो शिक्षित समाज माना जाता है, पढ़ा लिखा। हालांकि उनका असर अशोक तंवर का कितना है कितना नहीं आप ये खुद देखें, लेकिन congress के प्रदेश अध्यक्ष होते हुए उनका पूरे हरियाणा के अंदर अपने कार्यकर्ताओं के साथ जो तालमेल सामंजस्य बना था, तो मान सकते हैं कि अशोक तंवर के पास हरियाणा के सभी विधानसभा क्षेत्रों में लगभग अमूमन उनके पास कुछ ना कुछ हैं कार्यकर्ता, थोड़े ज़्यादा, पर उनकी से पूरे हरियाणा में। हालांकि वो उसका फ़ायदा कितना ले पाए आप ये देख लें कि भारतीय जनता पार्टी में आने के बाद, लोकसभा का चुनाव हारने के बाद अशोक तंवर का नाम कहीं अब सुनने देखने को मिलता नहीं।
अब अगर मैं आपसे बात कर लूं कि जो राज्यसभा के लिए लोग भेजे गए अब तक, या जो एक सीट खाली है, अगर उसमें जातिगत समीकरण साधती है भारतीय जनता पार्टी तो कैसे है? हरियाणा से राज्यसभा के लिए पांच मेंबर चुने जाते हैं। अभी तक जो चार मेंबर हैं, एक सीट खाली है, दीपेंद्र हुड्डा के इस्तीफे के बाद खाली हुई, जिस पर चुनाव होना है। जो चार मेंबर अभी तक हैं उनमें से तीन भारतीय जनता पार्टी के हैं और चौथे भारतीय जनता पार्टी के समर्थक निर्दलीय प्रत्याशी के तौर पर चुनाव जीते थे। हालांकि उनका समर्थन किया था जननायक जनता पार्टी के नेताओं ने, दिग्विजय चौटाला ने। और जो उनका नाम है वो है कार्तिकेय शर्मा, मेयर हैं उनकी माताजी आजकल। विनोद शर्मा जो पूर्व केंद्रीय मंत्री थे उनके बेटे हैं कार्तिकेय शर्मा, एक मीडिया संस्थान चलाते हैं अपना, और कार्तिकेय शर्मा ब्राह्मण समाज से आ गए। बाकी तीन जो भारतीय जनता पार्टी के हैं उनमें एक हैं सुभाष बराला, भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष रहे थे, विधायक रहे थे, विधायक का चुनाव 2019 में हार गए थे, लेकिन मनोहर लाल जी के बहुत नज़दीक रहे हैं और सुभाष बराला को राज्यसभा का तोहफे के रूप में सीट मिली मनोहर लाल की नज़दीकियों के चलते। जाट समाज से हैं सुभाष बराला। अगला नाम मैं आपसे कहूं तो जो अगला नाम जो राज्यसभा के मेंबर हैं वो है कृष्णलाल पंवार। कृष्णलाल पंवार इंडियन नेशनल लोकदल में कभी हुआ करते थे, बड़े दलित नेता हैं, भारतीय जनता पार्टी में भी आए, भाजपा से विधायक भी बने। 2019 में चुनाव वो नहीं जीत पाए, विधायक नहीं बन पाए भारतीय जनता पार्टी के टिकट पर। बाद में उनको राज्यसभा का मेंबर बना दिया गया। वो भी मनोहर लाल के बहुत नज़दीक माने जाते हैं, नायब सिंह सैनी के भी नज़दीक हैं। तीसरे नेता हैं तो रामचंद्र जांगड़ा, वो बैकवर्ड समाज से आते हैं, ओबीसी समाज से। जांगड़ा जांगड़ा बोले जाते हैं ब्राह्मण, तो जांगड़ा ब्राह्मण कहा जाता है उनको। और जांगड़ा को ब्राह्मण की संज्ञा जो दी, जांगड़ा ब्राह्मण जो हुए वो चौधरी भजन लाल के समय पर हुए। और जांगड़ा साहब का मैं आपको बताऊं कि पिछले दिन उनका एक बयान बड़ा चर्चा में था, जो उन्होंने कहा था कि नर्स और मोदी जी के हाथ को उन्होंने जोड़ा था कि नर्स हाथ पकड़ ले तो मरीज़ ठीक, और मोदी जी ने हाथ पकड़ लिया तो हरियाणा ठीक, सारे भाजपा के नेता ठीक। तो ये नेता अभी तक चार जो है राज्यसभा में है, चारों वैसे चाहे एक टेक्निकल रूप से इंडिपेंडेंट है पर चारों भाजपा में हैं, भाजपा के समर्थक हैं। कार्तिकेय शर्मा ब्राह्मण समाज, सुभाष बराला जाट समाज, जांगड़ा साहब बैकवर्ड समाज ओबीसी, और कृष्णलाल पंवार साहब एससी समाज दलित समाज से। अब इस पांचवीं सीट को भारतीय जनता पार्टी कौन से जाति समीकरण को साधेगी? हालांकि पिछले दिनों एक नाम चला पंजाब के जो सांसद का चुनाव हार गए उनका भी, लेकिन क्योंकि पंजाब और हरियाणा के अंदर टसल्स हैं तो वो बात शायद कहीं आगे आएगी नहीं।
अब बड़ी बात आ जाती है कि भारतीय जनता पार्टी कौन सा कास्ट फैक्टर साधेगी इसके अंदर, कौन से कास्ट के नेता को, कौन सी जाति के नेता को वो राज्यसभा में भेजेगी। क्या कुलदीप बिश्नोई का नंबर लग सकता है, क्या किरण चौधरी और श्रुति के नंबर भी आ सकते हैं, क्या अशोक तंवर की बात भी बन सकती है? और अगर नहीं बनती तो फिर क्या? क्या इनमें से कोई नेता भारतीय जनता पार्टी को टाटा बाय बाय भी कह सकता है? अगर उनको लगता है कि उनकी बात नहीं बन रही तो क्या, क्योंकि मैंने जो नाम बताए हैं इन सभी नेताओं के congress के अंदर आज भी संपर्क हैं, चाहे वो कुलदीप बिश्नोई हैं, चाहे वो किरण चौधरी और उनकी बेटी श्रुति चौधरी हैं, और चाहे अशोक तंवर हैं। अब सवाल, सबसे बड़ा सवाल यही है कि अगर इन नेताओं में से किसी का नंबर नहीं लगता राज्यसभा के लिए तो क्या वो भारतीय जनता पार्टी छोड़ सकते हैं? आपको क्या लगता है कि क्या राज्यसभा चुनाव के बाद हरियाणा का सियासी समीकरण बदल सकता है? और आपको क्या लगता है कि इस राज्यसभा की खाली सीट पर कौन से समाज के नेता को भेजकर भारतीय जनता पार्टी जातिगत समीकरण साधने की दिशा में एक और कार्ड खेल सकती है? कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताएं। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें Desh Rojana. नमस्कार, धन्यवाद।
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें Desh Rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।